दर्शक गार्ण, स्रोता गार्ण, बाई और बेनों, मात्री सक्ति को नमन, चैनल 24 प्लस न्यूज के खास विशेश और शिक्षा देने वाला, जीवन का रुपांतरन करने वाला कारिक्रम, पुनुत्थान में, आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदर ने सत्कार है, हमारे चैनल 24 प्लस न्यूज ने, इसलिए रखा है कि आज हमारे मुल्य गिर रहे हैं, आज हम भटक रहे हैं, आज हमारे युवापीडी भटक रही है, आज हमारे बच्चे भटक रहे हैं, और वो किस किस तरह का कारी कर रहे हैं, जो हमारी संस्कृति में कभी नहीं होता थ उनको पुने अपने इस्तान पर लाने के लिए ये एक ट्रेनिंग के रूप के अंदर उनकी मानसिक्ता को बदलने के लिए उनके माइंड के सेट अप को बदलने के लिए उनके अंदर जागरुकता लाने के लिए पुन्दृत्थान कारिकरम रखा गया है तो और उसके अंदर प्रती दिन ऐसे ऐसे विश्यों के साथ में जो आपके सामने प्रस्तुत होते हैं कि जीवन को एक नई दिशा मिलती है और हम जो हमारी रॉंग बिलीफ है जो हमारी बटगन है उस बटगन को सवापत किया जाता है तो इसी संदर में जो आज का हमारा एक विशे है वह विशे है तमोगुण रजोगुण और सतोगुण भाही और बैनों दर्शगण सोतागण ये पूरी स्रस्टी ये पूरा चराचर जगत ये कॉस्मोस ये पर्यावरन ये सारी प्रत्वी जिस पर हमारा पूरा समु निवास करता है हम मनुश्य मातरे नहीं सरवत्र पानी जिसके अंदर निवास करते हैं ये तीन त्री गुणात्मक है तीन गुण कौन कौन से तमोगुण रजोगुण और सतोगुण और ये त्री गुणात्मक होने के कारण ये तीनों गुण इसमें निवास करने वाले प्राणियों में आ ग्यान वाला है. इसलिए वह इन गुणों से कैसे प्रभावित होता है उसको हम हाइलाइड करेंगे हुशको हम बताएंगे। और किस-kis गुण के प्रभाव से व्यक्ति क्या-क्या एक्टिविटी करता है। कौन कौन सा गुण अच्छा है, कौन सा गुण खराब है, कौन सा गुण हमें ग्रण करना चाहिए और कौन सा गुण हमें छोड़ना चाहिए, तो हम एके करके तीनों गुणों की पहले चर्चा करेंगे, हम पहले अच्छे गुणों से परहन करते हैं, सतो गुण, यानि सत, सत का म प्रवर्ति दार्मिक प्रवर्ति का होता है स्रस्टी धरम प्रदान होती है स्रस्टी का नजरिया जनता का भला करने का होता है चराचर जगत का भला करने का होता है भला कैसे होता है कि वह हमारी प्रात्मिक आफशकता है रोटी कपड़ा मकान शिक्षा चिकिसा हमारा भरन पो परशात करना, समय पर सर्दी, समय पर गर्मी, अती वरष्टी भी नहीं होना, अना वरष्टी भी नहीं होना, भुकंप भी नहीं आना और ऐसा जलवाई हो रहना कि जिसमें समस्त प्राणी आनंद से जी सके, अगर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो मनुश्य तो मान लिया कि अपनी व्यवस्ता कर लेगा, रजाई की व्यवस्ता कर लेगा, इटर लगा लेगा और घर के अंदर गुश जाएगा, लेकिन जो बेचारे दूसरे प्राणी हैं, वो क्या करेंगे, उनके तो मकान नहीं होता, वो तो खुले में रहते हैं, वो मर जाएंगे, वो एक पर्टीकुलर जो हैना टेंपरेचर के बाद में वो जिन्दे नहीं रह सकते हैं, सबसे अधिक जो हमारा सरीर स्वस्त कब रहता टेंपरेचर की दरस्टी से, कि हमारे अंदर का टेंपरेचर 30 डिगरी रहता है, बाहर का टेंपरेचर 30-35 डिगरी रहे, तब हम खुशी रहते हैं, हम प्रसन रहते हैं, क्योंकि दोनों सम होते हैं, सम अवस्ता में हमारा बाहर और बीतर का अच्छा एड़िस्टमेंट हो जाता है, यानि ज़्यादा गर्मी भी नहीं, ज़्यादा सर्दी भी नहीं है, तो ये सतो गुन के कारण होता है, और ये गुन जिस व्यक सोजता है, सेवा की बात सोजता है, उसके अंदर अच्छी अच्छी विचार आते हैं, वह एक देवत्व, मनुष्य होते हुए वी देवत्व का रूप होता है, मैं आपको कुछ बाई और बैनों दर्शे गंड सोता गंड, मैं आपको सतोगुन वाले महापुर्शों के उदा देना चाहूंगा, भगवान राम को देखिए, मनुष्य जैसे थे, भगवान कृष्ण को देखिए, मावीर को देखिए, गोतम को देखिए, गोतम बुद्ध को देखिए, विवेका नंद को देखिए, रविन्ना टैगोर को देखिए, मात्मा गांदी को देखिए, देहन गुनवाला हमेशा अच्छा सोचेगा परमार्थ की बात सोचेगा और जगत कल्यान की बात सोचेगा तो ये दोनों पर लागू होता है प्रकरती पर भी लागू होता है और प्रकरती में रहने वाले जीवों पर भी लागू होता है जीवों के अंदर मुक्की रूप से बहात मनुष्य की कर रहे हैं क्योंकि मनुष्य उसको ज़्यादा ग्रहन करता है ज़्यादा प्रभावित होता है दूसरे के पास में जो दूसरे जगत के जीव है वो तो एकंद्री वाले हैं दोंद्री वाले हैं त्रींद्री वाले हैं चुतंद्री वाले हैं लेकिन पंचेंद्र होना चाहिए vision होना चाहिए मनुष्य है, मनुष्य तो सब एक समान है, साथ अरव की जन्सन क्या हम है, सब मनुष्य है सब के जो आख, ना, कान सब एक जैसे ही है, लेकिन जो महान व्यक्ति कौन है, जो विजिंदरी है जो युग दर्स्टा है, जो युग सर्स्टा है, आज हमारे भाई नरेंदर, हमारे भाई नरेंदर मोदी है, वो एक विशिस्ट व्यक्तित्व है, वो हमारे इस 125 करोड की जन्ता में से हमारे सामने आया है हमारे जैसा ही व्यक्ति है, लेकिन उनका दिमाग कितना powerful है, वो सतोगुन वाले हैं, वो स्थिर दिमाग वाले हैं, सबका सुख चाने वाले हैं, वो देश के हितेशी हैं, वो देश का भला चाहते हैं, कि हमारे देश के लोगों के लिए विकास की बात करते हैं, और उनके सामने 125 करोड लोगों के हित चिंतन की बात है, हो सकता है को स्वार्ति लोगों को, वो बात अपने चिंतन के कारण लगती है हो लेकिन उनके दिमाग के अंदर कहीं भी बुरा ही नहीं है, वो बुरा चिंतन नहीं करते हैं. अब कुछ छोटा तब का जो बहुत सौारती है बहुत वो कुछ नहीं करके बहुत कुछ पाना चाहते हैं बरस्टाचारी है बदमाश है और दूसरा समाज असमाजिक तत्व है उनकी तो वो बुरा कहें तो उससे क्या फर्क पड़ता है लेकिन ये सर्वकल्यांड की बात कर प्रकर्टी और मनुशियों दोनों पर लागू होती है. अब हम समयब के अलब तक एके गुण के उपर बात करें तो हो घंटों घंटों पर बात की जा सकती है. लेकिन सतोगुन, रजोगुन और तमोगुन तीनों की बात जो है हमें निर्धारित समय के अंदर करनी होती है और इसके साथ साथ में हम पेरलेल के अंदर देखें कि हमारा जो आईरवेद है बहुत पुराना है उस आयुरुवैद के अंदर पुरानी सारी हमारी चिकिस्था आयुरुवैद पदती से होती थी, एलोपेती तो आउए 150 वर्ष हुए है और ये 1000 वर्ष पुराना पहले प्राकर्तिक चिकिस्था थी, आयुरुवैद था, यूनानी थी, यही दवाएं हुआ करती थी, इसी से सारा कारी होता था, प्राकर्तिक चिकिस्था तो जबसे स्रस्टी बनी है, तब ही से बनी है, तो इसकी हम एक एक की हम विशेस्ता की बात करते हैं, कि जो हमारी ये हमारे सतोगुन, रजोगुन, तमोगुन से जुड़े हुए हैं, ये पूरा के उनको सपोर्ट करने वाले ह तो हमारी जो आयुलवेडिक सिस्टम है उसके अंदर वहात, पित और कफ ये बताएगए तीनों ये संतुलित रहते हैं तो व्यक्ति स्वस्त रहता है और तीनों के अंदर असंतुलन हो जाता है तो व्यक्ति बिमार होता है जैसे वहात मतलब वायू जिसके अंदर वायू की ह तो उसके अंदर रजो गुन आ जाता है और जो वायू उसके बाद के अंदर जो अपना जो है ये तीन गुन में से वाहत पित की बात होती है तो पित की बात वाला जो व्यक्ति जो है वो तमो गुन में चला जाता है और कफ वाला व्यक्ति लो भी हो जाता है लालसी हो जाता ह बैमान हो जाता है यानि इन तीनों को अंदर अगर समभाव रहता है सम रहता है तो वह व्यक्ति जो है सतोगुण वाला हो जाता है इसी तरह से प्राकर्तिक चिकिस्टा की तरफ देखे हम ध्यान डालें प्राकर्तिक चिकिस्टा क्या कहती है यह स्रास्ट्री सारी पांच बायू और आकाश ये पांच भूतों से स्रस्टी बनी हैं और पांच भूतों से 84 लाग जीवा योनी जो स्रस्टी में निवास करते हैं उन से इन पांच भूतों से जनम होता है पांच भूतों से इनका भरन पोशन होता है और जितने समय तक वो अपना शरीर धारन करते हैं ज जब राम नाम सत होता है, जब सरीर चला जाता है, तो प्रत्वी प्रत्वी में अब प्रत्वी प्रत्वी में, जल जल में, अगनी अगनी में, वाईव वाईव में, आकाश आकास में, पंच भूत, पुन्ह समा जाते हैं, क्योंकि सारी स्रस्टी की एनर्जी स्रस्टी में रह वो परावर्तित होती है, फो से, द्रव से, द्रव से, गैस में ये बदलती रहती है, रूपांतरन होता है, लेकिन इस रस्टी के अंदर जो एनरजी जितनी भूत काल में थी, वर्तमान में उतनी एनरजी है, भविश्य में उतनी एनरजी रहेगी, रूपांतरन होता रहेगा एनरजी जो है नस्ट नहीं होती मैं जो बोल रहा हूँ ये भी एक तरह की एनरजी है ये वेस्ट नहीं होती है ये जाकर के इस जगत में इस परियावरण के अंदर समा जाती है तो हम बात कर रहे थे सतोगुन की उसके बात मैं अब दूसरे नंबर बढ़ाता है वो रजोगुन क्या लाता है रजोगुन क्या करता है ये चंचलता लाता है व्यत्ती जो है वह चंचल हो जाता है इस्तिर नहीं रहता है सतोगुन वाला इस्तिर रहता है और रजोगुन वाला उसका मन डोलता रहता है कभी इदर, कभी उदर वो एक जगे स्तिर नहीं रहता है और रजोगुन वाले चंचलता से क्या होता है कि व्यक्ती reliability उसकी खत्म हो जाती है इसको मैं स्रस्टी के viewpoint से देखूं तो रजोगुन होने के बाद के अंदर कभी एक मिनट के अंदर वरसात हो जाती है एक मिनट में गर्मी हो जाएगी एक मिनट में सर्दी हो जाएगी और बिना कोई intimation के, बिना lakshan के कोई भूगम पा जाएगा कभी एकदम आंदियं चलने लग जाएगी आंदी का मौसम न हो तो भी आंदियां चल जाएगी ये सारी कहते हैं इसलिए हम कहते हैं कि इस स्रस्टी के ऊपर कौन हैं स्रस्टी मा हैं परंतु ये अचानक कैसे होता है ये रजोगुन के कारण होता है और मनुश्य भी उस रजोगुन से प्रभावित होता है रजोगुन वाला व्यक्ति कभी भी reliable नहीं होता है, वो व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, किसी खशन कुछ भी कर सकता है, वो चलता चलता व्यक्ति पागल भी हो सकता है, अभी अभी आदमी ठीक व्यवार कर रहा था, रजोगुन वाला थोड़े समय के एक इमानदार व्यक्ति रजोगुन आने काण में बैमान बन जाता है एक चरित्रवान व्यक्ति वो अब आप उधरन देखिए रजोगुन के क्या है अब मैं आपको किसी का नाम लेना नहीं चाहता हूं लेकिन अभी हमारे जो की किसी समय के अंदर बड़े-बड़े महात्मा गिने जाते थे पूजनिय थे बाब रजोगुन में थे तब वो पूजनिय थे रजोगुन में आने से चंचलता होई और अनतिक कारे कर लिये अनतिक कारे करने से उनको जेल जाना पड़ा और उनकी इतनी बड़ी प्रतिष्टा जो है वो खाक के अंदर मिल गई उन्होंने जो कुछ भी अपना अर्चित किया वो सारा दुमिल हो गया ये रजोगुन करवाता है इसलिए भाईों और बैनों रजोगुन बहुत खराब है और रजोगुन को हमेशा नियंतरन में रखना चाहिए इनके नियंतरन के लिए हम बताएंगे कि इनको नियंतरन के अंदर जब गद्यक्ति का रजोगुन पैदा हो जाえ तो किस तरीके से नियनत्रण के अंद रखना चाहिए पहले हम गुणों की बात कर लेते हैं तो रजो गुण का ये लक्षन है और तीसरा लक्षन तीसरा जो गुण है वो तमो गुण है तमो गुण के अंदर देख करके मेरे आँखों में आँसों आ गए मेरा सरीर काप ने लग गया उसके अंदर ये दिखाया गया कि वेक्तियों को जो है एक जो हत्यारा है कसाई है कई वेक्तियों को जो है वो सुला करके उसके हाथ के पाओं के बेडियां मूँ के पट्टी बांद करके और बेड बक्रियों के तरह उसको उल्टा लटकाया गया और उसके बाद में सबका खून निकाल करके और उनको मार रहा है उसकी हिंसा कर रहा है किस तरीके से जैसे बक्रे मारे जाते हैं उस तरह से हिंसक जो है किया गया तो ये जो होता तमोगुण वड़ा व्यक्ति होता है, तमोगुण वड़ा व्यक्ति हिंसा से उत्परत होता है, उसमें दया नाम की कोई चीज नहीं होती है, करुना नाम की कोई चीज नहीं होती है, वो एक राक्षश होता है, वो एक द्यत्य होता है, तो ऐसे तमोगुण य वो राक्षशों में हुआ करता था और वो तमोगुन राक्षशी व्रती होती है इसलिए जब स्थरस्टी के अंदर तमोगुन वाले व्यक्ति बढ़ जाते हैं तो ये स्थरस्टी राक्षशी बन जाती है सतोगुन जब बढ़ जाता है तो ये सारी स्थरस्टी जो को प्राप्त होती है, मनुष्य में भी ऐसा होता है, कि मनुष्य वही है, जो उसमें सतोगुन आता है, तो ईश्वर का रूप बन जाता है, देवत्व शक्ति उसमें आ जाती है, और तमोगुन आता है, तो अदम बन जाता है, वो राक्षश बन जाता है, और उसके बीच में जो है रजोगुन है रजोगुन से वाला व्यक्ति सतोगुन में भी जा सकता है तमोगुन में भी जा सकता है ये बीच की इस्तती है वो रजोगुने चंचलता पैदा करती है तो मैं इसको जैन धर्म की परिवाशा में बात करूँ तो जैन धर्म के अंदर तीन तरह के ध्यान बताए गए है पहला आर्त ध्यान दूसरा रोद्र ध्यान और तीसरा धर्म ध्यान बाई और बैनों दर्शक गंड सोता गंड एक खास विशे का प्रतिपादन करते करते हमें थोड़ी ब्रेक की आफशकता हो रही है तो हम थोड़े समय के लिए ब्रेक ले रहे हैं ब्रेक के बात पूने उपस्तित हो गहन विशे पर गहन चिंतन करने के लिए हम उपस्तित हो गई है जो धर्म ध्यान करने वाला व्यक्ति है जो धर्म ध्यान की स्रेणी में चला जाता है धरम की आरादना में चला जाता है वह व्यक्ति सतोगुन वाला हो जाता है और उसके बाद में जो व्यक्ति जो है वो आर्त ध्यान करता है आर्त ध्यान का मतलब होता है एक ही चीज़ की बाहर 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 24 गंटे वही रटन लगी रहती है कि मेरे को वह प्रेमी का चाहिए उससे प्रेम हो गया है वह प्राक्ती होने चाहिए मुझे लाक रुपे मिलने चाहिए मुझे करोड रुपे मिलने चाहिए लालसा लालसा 24 गंटे शरीड के अंदर मन में कोईन कोई ambition को लिए 24 गंटे वही चिंतन होता है, वो आर्थ ध्यान होता है, वो आर्थ ध्यान रजोगुन होता है, और एक रोद्र ध्यान होता है, रोद्र ध्यान बहुत खतरनाक, बेकार, वरस्ट ध्यान होता है, रोद्र ध्यान वाला हिंसक होता है, वो तमोगुनी होता है, तो इसलिए भाई और बैनों, दर्शागन, सोतागन, हमें इस विशे से ये सिक्षा लेनी हैं कि हम रजोगुन, तमोगुन को छोड़ करके सतोगुन के अंदर आए हैं, इसके उपाए मैं बताऊंगा, उपाए बताने के पहले मैं एक प्रेजेंट सिनेरियो की बात कर रहा हूं, इस स्रस्टी के अंदर वर्तमान्य स्रस्टी भी त्री गुनात्मक है, स्रस्टी में तीनों गुन मौदूद हैं, और तीनों गुन वाले व्यक्ती भी स्रस्टी में मौदूद हैं, लेकिन आज क्या है कि रजोगुन और तमोगुन की संख्या बढ़ती जा रही हैं, और रजो चार फैल रहे है, आज संघ्रे की वरति फैल रही है, आज असंवेदन सीलता फैल रही है, आज प्रेम का दरिया, प्रेम का सरोत, प्रेम की नदी, आज उसको सूक गई है, व्यकृति Kommentar कोई करुणा का भाव नहीं है, किसी की परति दया नहीं है, हमारे जो सतोगुन वाले होते हैं वो व्यक्ति के दुख को दे करके स्वयम दुखी हो जाते हैं और वो देखते हैं और वो चिंतन करते हैं कि मैं इसको दुख को सुख में बदलने के लिए कैसे सहोगी बन सकता हूं तन से, मन से, धन से, मन से, वचन से, काया से ये सतोगुन वाला उसके भले की चिंता करना चालू कर देता है तो भाई और बैनों ये आज सारा तमोगुन और रजोगुन बढ़ने के कारण हो रहा है और ये हमारे होने कारण, ये हमारा बड़ा बेद है यह हमें दुखी करने वाले हैं तमोगुण और रजोगुण हैं यह हमें दुखी करने वाले हैं अशांत करने वाले हैं और व्यक्ति की अंदर दुख होता है वो तमोगुण और रजोगुण के कारण होता है और जितना सुक होता है वो शतोगुणों के कारण होता है तो यह ह होती है हम त्री गुप्ती की आराद ना करते हैं त्री गुप्ती क्या होता है मन गुप्ती वचन गुप्ती और काया गुप्ती इन ये उपाय है अगर आपको सतोगुणी बनना है तो ये त्री गुप्ती की साधना करें त्री गुप्ती की साधना हम कैसे करें सबसे पहला मन मन एक गोड़ा है और गोड़ा मन एक चंचल है इसलिए मन के लिए कहा गया है मन के मतेन चालिये पलक पलक मन ओर मन लोबी मन लालची मन चंचल मन चोर मन के मतेन चालिये पलक पलक मन ओर मन हर क्षण बटकता रहता है यह रजोगुन वाला है तो इस गोड़े को कंट्रोल में लाने के लिए हमें मेडिटेशन करना चाहिए हमें ध्यान करना चाहिए हमारी भारतिय संस्कृति में जितने भी धरंदर्शन हैं जितने भी सत्संग होते हैं उसमें ध्यान को सबसे ज़्यादा महत दिया गया है ध्यान करने से हमारा मन नियंतरण में होता है और हमारा इदर उदर भटकाव नहीं होता है हमारे विचारों कालपी करन होता है हम एक इस्तान पर आकर के टिक जाते हैं हम सतोगुनी बन जाते हैं दूसरी गुप्ती होती है वचन गुप्ती वचन का मतलब कि हमारी वानी वानी के लिए कहा गया है ऐसी वानी बोलिये मन का आपा कोई और अनको सीतल करे और आप हूं सीतल होई वानी मों से ऐसी अमरित जैसी निकलनी चाहिए कि वह खुद भी शीतल हो जाए और औरों को भी शीतल करे यानि खुद भी मुग्द हो जाए और और भी प्रसन हो जाए मीठी भासा बोलनी चाहिए, सत्य भासा बोलनी चाहिए, मित भासा बोलनी चाहिए, प्रामानिक भासा बोलनी चाहिए, यदभी सत्यम लोक विरुद्धम ना चर्णियम ना चर्णियम एकदम सत्य बात है लेकिन वो लोक विरुद्ध है लोक का उसके अंदर आहित होने वाला है किसी व्यक्ति का आहित होने वाला है तो वैसी सत्य वानी भी हमें नहीं बोलनी चाहिए मिठी मन भावक मानी का ये वानी का नियंतरन करने से वचन गुपती करने से हम सतोगुणी ब होता है और तीसरी होती काया की गुपता ताकाय गुपती ये सारा रजोगुल क्यों आता है ये सरीर की चंचलता से आता है सरीर इंद्रिया जो है सरीर से जुड़ी हुई होती है तो हम बाहर की और देपने इस्पर्शन रसंग गान, चक्षुशोत्रानी, इंद्रियानी, बड़े अच्छे अच्छे रूप दे करके, अच्छे अच्छे मन मौक, गीत सुन करके, अच्छा स्वाधिष्ट भोजन करके, इस तरीके से अच्छा इसपर्श, कोमल इसपर्श करके, हम जो रा गुन बनता है तमोगुन बनता है तो मैं काया की गुपती करनी चाहिए काया का नियंतर्ण करना चाहिए जो व्यक्ति काया का नियंतर्ण करता है उसकी इंद्रिया स्वता ही नियंतर्ण हो जाती है काया का नियंतर्ण करने के लिए कायोत सर्ग करना चाहिए कायोत सर्ग कैसे किया जाता है कि सीधे बैट करके और रीट की हड़ी को सीधी रख करके आँखें कोमलता से बंद करके ध्यान मुद्रा करके ये चिंतन करना चाहिए कि मेरा जो इस शरीर शितल हो रहा है और आटो सजेशन देना चाहिए कि शरीर का प्रतेकंग शितिल हो जाए अनुबव कीजिये शरीर की एक कोशी का शितिल हो रही है और अनुबव कीजिये पूरा शरीर रूई की भाद हलका हो गया है कोई तनाव नहीं कोई अकडन नहीं कोई जकडन नहीं कोई बंदन नहीं चारों तरफ आनन दियंदर शरीर का कयोत सर्ग होगा तब हमें चंचलता नहीं आएगी चंचलता को रोकान जाना चाहिए दर्शागंड सोतागंड आपका बहुत बहुत धन्यवाद कृतग्यता साधुवाद कि आप प्रती दिन बहुत अच्छी संख्याग में प्रती दिन व्रदी करके आप आ रहे हैं पदार रहे हैं इसी लग रहा है कि आपको इन विश्यों में इंट्रेस्ट आ रहा है और इ इसलिए समस जगत का कल्यान हो और आपका जीवन सुखी हो आनंद मय हो सर्वे भवंतु सुखी ना सर्वे भवंतु निरा मया सभी सुखी हो और सभी स्वस्त हो आपका जीवन मंगल मय हो आध्यात मय हो सुख मय हो आपके प्रति मंगल बावना शुपका झाल झाल